नमस्कार। ग्रहों के अधिपति सूर्य 17 जुलाई को मिथुन राशि में अपनी यात्रा पूरी करके कर्क राशि में प्रवेश करेंगे। इसका सभी बारह राशियों पर प्रभाव पड़ेगा। तो आइए जानते हैं कि मेष राशि पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। लेकिन ये सब जानने के लिए हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बात मेष राशि की करें तो मेष राशि के चौथे यानी कि सुख भाव में गोचर करते हुए सूर्य का प्रभाव कई तरीके के अप्रत्याशित परिणाम और उतार चढ़ाव का सामना करवाएगा। सफलताओं के बावजूद मानसिक अशांति का सामना आपको करना पड़ सकता है। मित्रों तथा संबंधियों से अप्रिय समाचार की प्राप्ति के योग हैं। केंद्र या फिर राज्य सरकार के विभाग में किसी तरीके के टेंडर आदि के आवेदन करना चाह रहे हैं तो उस दृष्टि से ये गोचर आपके लिए अनुकूल रहेगा। जमीन जायदाद से जुड़े हुए मामलों का निपटारा होगा। बात अगर वृषभ राशि की करें तो राशि के तीसरे भाव यानी पराक्रम भाव में गोचर करते हुए सूर्य का प्रभाव बेहतरीन सफलता दिलाएगा। सोची समझी सभी रणनीति कारगर सिद्ध होंगी। एक बार जो ठान लेंगे उसे पूरा करके ही छोड़ेंगे। कोई भी बड़े से बड़ा कार्य व्यापार आरंभ करना चाहते हैं अथवा किसी नए अनुबंध पर हस्ताक्षर करना चाहते हैं, उस दृष्टि से ये परिवर्तन अनुकूल रहेगा। भाइयों से मतभेद न पैदा होने दें। धर्म और अध्यात्म के प्रति आपकी गहरी रुचि रहेगी। सामाजिक दायित्व आपका बढ़ेगा। बात अगर मिथुन राशि की करें तो राशि के दूसरे यानी कि धन भाव में गोचर करते हुए सूर्य का प्रभाव आर्थिक स्थिति को मजबूत करेगा। काफी दिनों का दिया गया धन भी आपको वापस मिलने की उम्मीद है। किसी महंगी वस्तु का क्रय करेंगे जिससे कि काफी धन व्यय होगा। परिवार में अलगाववाद की स्थितियां न होने दें। कोई भी कार्य जब तक पूरा ना हो जाए उसे सार्वजनिक ना करें। कार्य क्षेत्र में षड्यंत्र का आप शिकार हो सकते हैं, इसलिए आपको बचना चाहिए। बेहतर रहेगा कि कार्य संपन्न करें और सीधे घर आएं। दाहिनी आंख में बीमारी से आपको बचना चाहिए। बात कर्क राशि की करें तो आपकी राशि में गोचर करते हुए सूर्य कई तरीके के लाभ के स्रोत पैदा करेंगे। आपके प्रभाव में वृद्धि तो आपके प्रभाव में वृद्धि तो होगी, लिए गए निर्णय भी सराहनीय रहेंगे। शासन सत्ता का पूरा सहयोग आपको मिलेगा। प्रतिष्ठित परिणाम सार्थक सिद्ध होंगे। झगड़े, विवाद और कोर्ट कचहरी से संबंधित मामले भी आपके पक्ष में आने के संकेत हैं। शादी विवाह से संबंधित मामलों में थोड़ा और समय लगेगा। संतान के दायित्व की पूर्ति होगी। नव दंपतियों के लिए संतान प्राप्ति के योग भी बनेंगे। बात सिंह राशि की करें तो सिंह राशि के बारहवें यानी व्यय भाव में गोचर करते हुए सूर्य का प्रभाव बहुत अच्छा नहीं कहा जा सकता। विशेष करके कहीं ना कहीं पारिवारिक कलह और मानसिक अशांति का आपको सामना करना पड़ेगा। घूमने फिरने पर अत्याधिक खर्च आपको करना होगा। ये यात्रा आपको कष्टकारी हो सकती है। विदेशी मित्रों और संबंधियों से अप्रिय समाचार प्राप्ति के योग बनेंगे। झगड़े, विवाद और कोर्ट कचहरी से संबंधित मामलों में निर्णय आपके पक्ष में आने के संकेत हैं। कर्ज के लेन देन से आपको बचना चाहिए। बात अगर हम कन्या राशि कर लें तो राशि के एकादश भाव में गोचर करते हुए सूर्यदेव अच्छी सफलता दिलाएंगे। विद्यार्थियों और प्रतियोगिता में बैठने वाले छात्रों के लिए तो इसका गोचर किसी वरदान से कम नहीं होगा। सोची समझी रणनीति आपके लिए कारगर सिद्ध होगी। विदेश में पढ़ाई करने वालों के लिए ये या अगर आप प्रयास करना चाह रहे हैं पढ़ाई की तो ये अवसर अनुकूल रहेगा। प्रेम संबंधी मामलों में उदासीनता बनी रहेगी, इसलिए कार्य के प्रति आपको सतर्क रहना चाहिए। संतान संबंधी चिंता दूर होगी, संतान प्राप्ति के योग भी बन रहे हैं। बात तुला राशि की करें तो राशि के दसम भाव यानी कर्म भाव में गोचर करते हुए सूर्य का प्रभाव शासन सत्ता से पूर्ण सहयोग प्रदान करेगा। आपकी रणनीति और ऊर्जा शक्ति के फलस्वरूप सफलता दर सफलता आप हासिल करते जाएंगे। केंद्र अथवा राज्य सरकार के विभागों में प्रतिष्ठित कार्य संपन्न होंगे। किसी भी तरीके के सरकारी टेंडर के लिए अगर आप आवेदन करना चाहते हैं या फिर नौकरी में स्थान परिवर्तन के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो उस दृष्टि से भी ये ग्रह गोचर बहुत अनुकूल रहेगा। माता पिता का स्वास्थ्य के प्रति आपको चिंतनशील रहना चाहिए। बात वृश्चिक राशि करें तो राशि के नवे यानी भाग्य भाव में गोचर करते हुए सूर्य का प्रभाव मिला जुला रहेगा। व्यापार में थोड़ी सफलता मिल सकती है, लेकिन ये अधिक समय के लिए नहीं रहेगी। आध्यात्मिक विकास आपका होगा। सामाजिक कार्यों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे और दान पुण्य भी करेंगे। परिवार में छोटे भाइयों का सहयोग मिलेगा। विदेशी कंपनी में सर्विस के लिए अगर आवेदन करना चाहते हैं या फिर किसी अन्य देश के लिए वीजा अप्लाई करना चाहते हैं तो ये समय उस दृष्टि से अनुकूल रहेगा। बात अगर धनु राशि की करें तो राशि के अष्टम यानी आयु भाव में गोचर करते हुए सूर्य देव का प्रभाव मिला जुला रहेगा। कार्य व्यापार की दृष्टि से तो ये समय सामान्य रहेगा, लेकिन कोई ना कोई सरकारी घोषणा आपके पक्ष में हो सकती है। पैतृक संबंधी विवाद हल होंगे। स्वास्थ्य विशेष करके दवाओं के रिएक्शन से आप सावधान रहें। कार्य क्षेत्र में षड्यंत्र का शिकार होने से बचें। बेहतर रहेगा कि कार्य संपन्न करें और सीधे घर आएं। हर कार्य में निर्णय बहुत सोच समझकर सावधानी पूर्वक करें। बात मकर राशि करें तो राशि के सप्तम भाव में गोचर करते हुए सूर्य देव का प्रभाव बहुत अच्छा नहीं कहा जा सकता, लेकिन कार्य व्यापार की दृष्टि से उत्तम रहेगा। शादी विवाह संबंधित मामलों में थोड़ा और विलंब होगा। दाम्पत्य जीवन में कटुता न आने दे। प्रेम संबंधी मामलों में उदासीनता बनी रहेगी, इसलिए कार्य के प्रति अधिक चिंतनशील बने रहें। ससुराल पक्ष से रिश्ते बिगड़ने न दें। केंद्र सरकार के विभागों में प्रतिष्ठित कार्य संपन्न होंगे। किसी नए टेंडर के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो ये ग्रह फल आपके लिए अनुकूल रहेगा। बात कुंभ राशि करें तो राशि के छठे भाव यानी कि शत्रु भाव में गोचर करते हुए सूर्य देव का प्रभाव आपके लिए किसी वरदान से कम नहीं। जो कार्य काफी दिनों से लंबित पड़े थे उनका निपटारा होगा। गुप्त शत्रु परास्त होंगे। कोर्ट कचहरी के मामलों में भी निर्णय आपके पक्ष में आने के संकेत हैं। यात्रा देशाटन में आपको लाभ मिलेगा। विदेशी कंपनियों में नौकरी के लिए अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो उसमें सफल रहेंगे। इस अवधि में सरकारी सर्विस के लिए आवेदन करना भी आपके लिए सफलतादायक रहेगा। ननिहाल पक्ष से आप रिश्ते न बिगड़ने दें। बात meen rashi करें तो राशि के पंचम भाव में गोचर करते हुए सूर्यदेव का प्रभाव काफी मिला जुला रहेगा। विद्यार्थियों और प्रतियोगिता में बैठने वाले छात्रों के लिए तो ये परिवर्तन किसी वरदान से कम नहीं है। शोध परक और आविष्कारक कार्यों में अत्यधिक सफलता मिलेगी। प्रेम संबंधी मामलों में हालांकि निराशा हाथ लगेगी, इसलिए बेहतर रहेगा कि अपने कैरियर के प्रति ध्यान रखें। संतान के दायित्व की पूर्ति होगी। नव दंपतियों के लिए संतान प्राप्ति के योग भी बन रहे हैं। रचनात्मक कार्यों और अन्य मामलों में आपको सफलता मिलेगी। वीडियो पसंद आए तब लाइक और शेयर जरूर करें। अब मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।